एक balance sheet और income statement में क्या फरक होता है नहीं आपने गलत podcast पर click नहीं किया है और ये कोई finance lesson भी नहीं है लेकिन मुझे थोड़े और second दीजिए इस बात के लिए पक्का sense बनेगी तो एक example से समझाता हूँ समझ लो कि एक company की balance sheet होती है उसका blood pressure blood pressure की तरहां एक balance sheet बताती है किसी भी वक्त पर एक company की क्या हालत है in the moment मनलब जब भी blood pressure लोगे number आसपास होंगे लेकिन हर बार अलग होंगे और एक income statement होती है एक company का annual check-up उसकी full report क्या खाया, क्या खोया, क्या फाइदा हुआ sense बनी? नहीं बनी okay simpler तरीके से बताता हूँ एक income statement होती है एक annual photo आपको पता है कि हर साल एक specific दिन पर आपका portrait होना है तो आप सजड़च कर उसके लिए pose करते हो और हर साल एक नई photo होती है आपकी जिससे आप पिछली सारी photo से compare कर सकते हो comparatively एक balance sheet होती है एक selfie in the moment आप आज इसी दिन इसी पल में कैसे दिखते हो वो बताती है okay अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको लग रहा है कि ये बात किसी काम की नहीं थी है ना? मतलब आप सोच रहे हों कि मैं ये finance का lecture क्यों दे रहा हूँ, right? माना कि मेरा थोड़ा background है सब में, लेकिन ये सब मेरी वज़ा से नहीं है ये छोटा सा lesson जरूरी था सुहाना की वज़े से जो अब मैं realize कर रहा हूँ कि मैंने आपको सुहाना से ठीक से मिलाया ही नहीं है ओके चलो, पहले अपने आपको इंट्रड्यूस करता हूँ फिर सुहाना को मेरा नाम है लक्षतत्ता और आप सुन रहे है स्कूल ओफ इश्क एक ऐसे स्कूल की कहानी जिसके स्टूरेंट्स को स्पेस के ब्लाक होल में कम और इश्क के ब्लाक होल में ज्यादा इंट्रेस्ट है ये है एपिसोड टू, डे वान, मंडे, फेबुरी लेवन्थ, 2002 पिछले एपिसोड में आप मिले थे रोहान से और उस एपिसोड के एड में रोहान को मिली थी एक चिट जिस पर लिखा था ये दिली के English Medium School के बच्चे हैं तो बातें हिंदी में करते हैं लेकिन लिखते सब कुछ इंग्लिश में है Anyway, तो आज की कहानी में हम मिलेंगे सोहाना से सोहाना 16 साल की है और हमारे School of Fish की 11th क्लास में है सोहाना के पापा एक Investment Broker है और उसकी मौम एक बुटीक चलाती है सोहाना की एक बहन भी है रोहाना रोहाना सोहाना से एक साल बड़ी है और सेम स्कूल में 12th क्लास में है सोहाना और उसकी दीदी की फिलहाल ज्यादा बनती नहीं है ऐसा हमेशा से नहीं था 11-12 की उमर तक तो दोनों Best Friends थे लेकिन उस उमर के बाद से दोनों के बीच का फासला उनकी उमर से भी ज्यादा बढ़ गया तो अब लगता है कि वो हमेशा सही ऐसे थे बस दो रूमिट्स जिन्हें एक दूसरे को जहलना पड़ता है हालत इतनी खराब है कि कभी-कभी तो सोहाना सोचती है कि काश वो एक Only Child होती अपनी Best Friend की तरहां क्योंकि अगर वो रुहाना सोहाना की जगा उन्हें हमेशा इसी ओर्डर में बुलाया जाता है बाइदोए अगर वो सिर्फ सोहाना होती तो उसके Parents और रिष्टेदार उसे रुहाना से Compare नहीं करते फिर उसे रुहाना की परचाई में नहीं बड़ा होना होता जो जो लोग रुहाना सोहाना को सिर्फ दूर से जानते हैं उन्हें हमेशा रुहाना ही पसंद आती है सब लड़कों को भी रुहाना ज्यादा पसंद है एक बार हुआ था जब रुहाना सोहाना की एक मामी ने सोहाना का नाम पहले लिया था लेकिन सिर्फ ये कहने के लिए कि सोहाना और रुहाना में यही फरक है कि सुहाना रुहाना की तरह अभी पूरी तरह पकी नहीं है यह उन मामी के शब्द हैं, मेरे नहीं और ये शब्द सुनने पर सुहाना ने अपने मन में कहा था कि अगर मामी जी को पता होता कि उनकी बेटी सेजल कितनी पक गई है तो वो अपने घर से बाहर भी नहीं निकलती Anyway, तो क्योंकि सुहाना को लगता है कि वो अपनी दीदी रुहाना की तरहां अपनी लुक्स के भरोसे नहीं आगे बढ़ सकती या बढ़ना नहीं चाहती सुहाना ने चुना पढ़ाई को Specifically, Maths और Physics सुहाना की जिन्दगी का मोटो है Morphees Law जिसका पॉइंट है कि अगर कुछ गलत होना है तो वो होके रहेगा और सुहाना इस प्रिंसिपल को अपलाई करती है Stock Market में इसलिए जब स्कूल के Assigned Maths और Physics बुक्स कम पढ़ती है तब सुहाना पढ़ती है Income Statements और Balance Sheets को मैंने वो सब Finance की बाते इसलिए करी थी क्योंकि वो सुहाना के लिए बहुत Important है और अगर कुछ सुहाना के लिए Important है तो वो इस कहानी के लिए Important है सुहाना करीब 10 साल की थी जब उसके पापा ने उसे अपने काम के बारे में समझाया था और पिछले 5-6 साल में सुहाना इतना कुछ समझ गई है Markets के बारे में कि अब उसके पापा अपने Clients के Portfolios सुहाना से सिलेक्ट करवाते है सुहाना के लिए Balance Sheets का पॉइंट ये है कि वो BS है लेकिन हर BS को भी Physics के Laws को Follow करना पड़ता है अगर कुछ गलत हो सकता है तो होके रहेगा इसलिए सुहाना को Income Statements पसंद है Income Statements होती है पूरा सच In the moment वाला छोटा सच नहीं Full Report वाला सच सुहाना को लगता है कि जब पूरी दुनिया का ध्यान हमेशा जाता है उसकी बहन रोहाना की तरफ कि रोहाना Balance Sheet है दूर से देखो In the moment देखो तो ठीक है वो अच्छी लगती है लेकिन सुहाना Income Statement है थोड़ा इंतजार करना पड़ता है उसके लिए लेकिन जो दिखता है जो मिलता है वो होता है पूरा सच ओके तो इस लंबी backstory और Finance Lesson के बाद अब हम आते हैं कहानी के उस मोड पर जहां ये episode हमारे पहले episode से connect होता है आपको अगर याद नहीं है तो कराता हूँ पिछले episode के end में रोहान की table पर किसी ने एक चिटपास करी थी जिसमें लिखा था Dear Rohan, there is a rumor that सुहाना likes you वो था आज ही का दिन Monday, February 11, 2002 7th period, Physics जिसमें रोहान बिलकुल भी धियान नहीं दे रहा था मतलब नहीं दे रहा है क्योंकि हम अभी उसी क्लास में बैठे हैं रोहान और हमारे इस episode की heroine सुहाना के साथ सुहाना as usual सबसे आगे बैठी है और बहुत जियादा ध्यान दे रही है क्योंकि आपको तो पता ही है कि physics उसके दो favorite subjects में से एक है तो फिलहाल सुहाना अपनी physics teacher मयूरी मैम की बात को कुछ ज्यादा ही concentration के साथ सुन रही है और मयूरी मैम अपने lecture के climax पर पहुँच ही रही थी लेकिन तभी उनकी बात कार्ट देती है school की घंटी period खतम, बच्चों का ध्यान खतम मयूरी मैम की बात खतम सुहाना को ऐसे बात बीच में छोड़ना बिलकुल पसंद नहीं उसे लगता है कि जब कोई एक कहानी बीच में छोड़ता है तो कहानी का मज़ा खराब हो जाता है लेकिन सुहाना को इस वक्त नहीं पता है कि अगले एक मिनट में वो एक नई कहानी का हिस्सा बनने वाली है और वो इस जिन्दगी के बारे में जो भी जानती है, समझती है उसके इस जिन्दगी में जो भी उसूल है उन सब का इंतेहा शुरू होने वाला है क्योंकि क्लास के खतम होने पर जब सुहाना बोर्ड से नजरें हटा कर वापस अपनी टेबल पर रखती है तब उसे वहाँ पड़ी मिलती है एक चिट और जब वो इस चिट को खोलती है तो उसे मिलता है उसमें लिखा एक मेसेज और आज की कहानी यहीं तक अब जब आपने हमारे ये पहले दो एपिसोड सुन लिए है तो शायद आपको समझ आ रहा है कि यह कहानी कहा जा रही है फिल्हाल मैं तो आपको सिर्फ यहीं बता सकता हूँ कि अगले एपिसोड में ये कहानी जा रही है डे टू पर जो है स्कूल ओ совсем का प्रॉम पोजल डे फेर्वेल और प्रॉम नाइट आ रहे हैं फाइव डेज टु गो लेकिन उससे पहले काफी लोगों की दुनिया बदलने वाली है कुछ और लोग इश्क के इस ब्लैक होल में घुमने वाले हैं और घुमने भी वाले हैं तो अगले एपिसोड में मैं आपको सुनाऊंगा इस कहानी का अगला चाप्टर मेरा नाम है लक्षदत्त और आप सुन रहे हैं लॉन्चोरा का पॉड्कास्ट स्कूल अफ इश्क आपको ये एपिसोड कैसा लगा मुझे बताईए इंस्टेग्राम पर अगर इंस्टेग्राम पर जा ही रहे हैं तो देखना की मेरी बायो में एक लिंक है जिसमें कुछ और इंफोर इंफोर्मेशन है इस पॉड्कास्ट के बारे में और एक नया तरीका बनाया है मैंने for you to show your इश्क for school of इश्क तो मिलते हैं अगले एपिसोड में जिसका नाम है Day 2 रुहान